आज हम बनाने जा रहे है पास्ता चिकन पास्ता उसके लिए मैंने चिकन लिए एक ब्रेस्क लिए चिकन का उसको क्यूब्स में का लिया है पास्ता लिए मैंने 3 cups measuring cup का size है आपकी च्वाइस है आपके पास जो भी पास्ता हो आपको ले सकते हैं मैंने बोटाए पास्ता लिए ओल चाहिए हमें सोया सॉस चाहिए सिराचा सॉस है हमाई पास मैगी की चिली गालिक सॉस है क्लासिक कोकी हमाई पास है ट्रेडिशनल स्वीट बेजल सॉस है यह पास्ता में दलती है कैचप चाहिए हमें थोड़ा सा बैल पैपर लिए मैंने इसको भी में बारी काटूंगी एक लसन का जबा है क्रश्च पैपर लिए मैंने हाफ टी स्पून काली सिया मिर्श का पॉडर हाफ टी स्पून नमक हाफ टी स्पून और गैना पाउडर हाफ टी स्पून आप इसको कम और ज्यादा कर सकते हैं आपके टेस्ट के उपर है प्रासेस स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले मैं कटिंग बोर्ड ले लिया मैंने इसके उपर लसन के एक लसन का जावा लिया इसको करूंगी किसी भी स्पिगेटी या पास्ता में लसन से फ्राइ करें तो बहुत अच्छी खुश्बू आती है इसके बाद मैं शिम्लमिश को काटूंगी कि कुई कन इजी पास्ता है आप लेफ्ट ओवर से भी बना सकते हैं अगर आपके घर में बोनलेस चिकन बची भी रखी है तो आप उससे बना सकते हैं एक लेसन काफी है इसके लिए इसको मैंने कदुकश कर लिया है अब मैं शिम्लमिश को काट लूँगी चोई से आपको जिस तरह की शिम्लमिश चाहिए मैं चोटी-चोटी क्यूब्स की शकल में काटूंगी इसको भी आप कम और जाधा कर सकते हैं एक पतेली में मैंने चूले पर पानी गरम करने रख दिया है ताकि हम पास्ता उबाल सकें गरम पानी में पास्ते को डाला करें पानी को अच्छी तरह से पहले खुला लें फिर उसमें हाफ टी स्पून ओयल डाल दें नमक डाल दें अब फिर इसके बाद हम पास्ता डालेंगे टाइमर डगा कर कोई भी खाना बनाएं तो सबसे पहले प्रेप तैयार कर लिया करें उससे बहुत एजी हो जाता है खाना बनाना इसमें दो कलर की भी डाल सकते हैं एक भी डाल सकते हैं मैं इसमें ग्रीन डाली हूं वरना अगर आपको कोई दावत है तो आप कलर फुल बनाएं रैड और इंज ग्रीन जो आपके हमलती हो डाल सकते हैं इसके बीजों को मैंने सेफ कर लिया है उसको मैं गार्डिंग करती हूँ पेड है में अपने बनाती हूं से कीर्श को एंज से कर ले और नेक्स फीक मैं सके वीडियो दिखाऊंगी पैने सिम्द्र मिच के बीजों से ब्लांट बनाया आज इसने सिमद्र मिच आइए इस तरह से मैंने दोनों चीज़े काट लिया है अब मैं इसको बनाने का प्रोसीजर बताती हूँ प्रोसेस स्टार्ट कर दिया हमने एक फ्राइड पैन ले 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 साथी मैंने अदर पानी गरम करने रग दिया अभी उबाल नहीं आया है उबाल आने पर इसमें मैं तेल और नमक डाल दूँगी तोड़ा सोईल डालेंगे मिसमें और लसन के जबाल डाल दिया इसको फ्राय करेंगे जब यह क्रिस्पी हो जाएगा तब हम इसमें और चीज़ तेले दालेंगे शुए नहीं हो है किसी पी शीज़ी चीज़ आया रग्मी तेले तो पड़ handle नहीं है जातके शह मिसमें हो टालेंगे जाएगे ज़गे शुए नहीं है जाएगे लिगशेगं जावे मिसमें अपालातियागे रगालेंगे लान सब्अल कैईमने के एम presents कर दो पाइपरी थोड़ा सोई लोग दिन अगे थोड़ा सोई लोग दिन अगे अगर आपके का स्वास नहीं है तो टिमाटर से टिमेटर पेज बना सकते हैं अगर में डालू ही वन टेबल स्पून सोड़ा सॉस अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो प्रश्पेपर ना डालें मैं टीनेजर्स के लिए बना रहे हैं तो प्रश्पेपर पसन है उनको हॉट कि अब इसमें में सिराचा भी डालेंगे प्रश्पेपर नहीं पकाते हैं और नहीं बहुत सकत हो जाती है वो फिफ्टीन मिनिट्स का टाइमर लगाए करें तो फिफ्टीन मिनिट्स में यह गल जाती है इसमें में डालेंगे सिराचा सासा आपके टेस्ट पर आपको जितनी पसन हो बन टी स्पून भरके डालेंगे पास्ता सास आपके डालेंगे पास्ता सास पास्ता साथ होपे पास्ता के साथ से डालेंगे 3 कप पास्ता लिया है 됐 अगर कम हुए तो बाद में भी डाल सके मेजरिंग का टाई साइजआ है मैंने पास्ता देंगे और सास को ठीग कि उसी साथ में अटने कि अपना मैं तपां आवि dirt कर से रखने तचीma पानी गरम हो गया था ताइमर लगा दूंगी 15 मिनिट्स का पास्ता को मैंने उबने रख दिया है पानी गरम हो गया था नमक में जाएगा वन टी स्पून नमक में जाएगा वन टी स्पून पास्ता लिया हमने इस ब्रैंड का चीकिन अभी हो रही है टैन मिनिट्स के बाद में डालूंगी बेल पेपर ताइमर में फाइव मिनिट्स रहे हैं तैन मिनिट्स टिकन पत्विए अवसके इडाल दें शिंबला मेश को फाइग मिनिट्स बाद इसमें डालेंगे कैचप और मेंगी की चिली गार्लिक सॉस ताइमर कि अवस्ट कि अवस्ट के लिए रहे हैं इसका नमक चेक कर सकते हैं मैंगी की चिली सॉस घालाऊंगी, जादा भी डाल सकते हैं, यकम भी डालोगों भी मेगी की चिली सॉस डालोगी, 1 टय बस पून, अब होती है मैगी की चिली सॉस हुष्भू बहुत अच्छी देती है पास्ता में टेस्ट बहुत अच्छा आता है शिम्ला में चुछ जादा नहीं पकाने जैसी टाइमर हो जाएगा तो मैं इसको बन कर दूँगी सॉस को में इतना ही थिक रखना है अगर कभी आपके पास पास्ता जादा और सॉस कम पढ़े तो आप सॉस को एड़ कर सकते हैं पकाने की ज़़ूरत नहीं होती एक मिनिट रह गया है पास्ता की चेकिन बनने में जब तक इसको देख सके लेते हैं कि पास्ता पास्ता में मिक्स कर दूँगी और फिर इसको पास्ता में मिक्स कर दूआए जितना स्कत बॉक्स पर टाइम होता है अतना बनाएं बिल्कुल गल गया है चूला बन कर दूँगे मस्कपाली एक ऐसे चन्ने में डाल के फेकेंगे टाइमर हमारा बच गया है चिकिन डरन है चूला में बन कर दूँगे टाइमर भी बन कर दिया पास्ता को मैंने इस तरह से निकाल लिया इसका पानी जब सब गर जाएका नीचे चन्ने में से तब में डालूँगी अगर अगर को पास मॉजरेला चीज है तो आखर में गोगी इसके उपर डाल दियागा बच्चों को बहुत अच्छी लगती है मॉजरेला पास्ता के सब तोड़ा थोड़ा करके इसको मिक्स करेंगे कि अच्छी खुश्गू आरी है समसे बनाकर जबू देखेगा गच्छों को बहुत पसना आता है पूरी से उपर से इसमें ब्लैक पापर डालेंगे उसकी खुश्भू भी बहुत अच्छी आती है अच्छी दर ऐसे मिक्स कर देंगे और पर इस पर डालेगी मोजरेला हाफ कप मोजरेला चीज श्रेड़ डालें और चूले को फिर बंद पर देंगे क्युक्ति अंज रुब अोड़ा रता है क्यां रता है अच्ति अच्ति आता है वाले ग्यान और रता है क्युक्ति रता है तोड़ी सी हाथ से इसके स्प्रेंफिल करने है चीज़ करने है इस तरह से यह अभी गरम पास्ता में खुद ही मैल दो जाएगी पास्ता में अड़ान है इस पर थोड़ी सी मैंने ग्रीन अनियन स्प्रिंकल किये ग्रीन अनियन भी हमने बैक्याद में लगाई वी है जब ग्रीन अनियन लाए करें तो उसको काटके अरी प्यास को रख लिया खरें उसकी जड़ों को गम्लिम लगा दें पास्ता में ड़न है बना कर जबूर देखिएगा पसंद आए तो मैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा थेंक यू